हेलो गाईस तो वेलकम बैक टू माई चैनल तो गाईस आज हम बात करने वाले हैं इस जाइलो केंट 5% ओइंट्मेंट के बारे में गाईस जैसे कि मैं आपको बता दूँ कि इससे पहले मैंने लोक्स 2% जैली के बारे में भी रिव्यू दिया हुआ है दोनों में सोल्ड सेम होता है बट फरक यह है वो जैली फोम में होता है और यह ओइंट्मेंट फोम में होता है तो गाईस चलिए अब इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं इसके यूजेज, साइड एफेक्स, प्रीकोशन, डोजेज, एंड इसके सब्सिटूट्स के बारे में तो गाईस इस वीडियो को आइंड तक जरूर देखेगा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाईस चलिए शुरू करते हैं चास ग्राम ओइंडमेंट का प्राइस 59 रुपीज है जाइलोकेन 5% ओइंडमेंट जाइडस हेल्थ केर लिमिटेड का बनाए हुआ ब्रैंड है और इसके अंदर लिडोकेन 5% होता है लिडोकेन टोपिकल नर्फ सिस्टम से दिमाग तक दर्थ के सिगनल के पहुचने को इंटरप्ट करके दर्थ होने के महसूस को कम करता है यह है लोकल एनेस्थेटिक कैटेगरी के अंदर आता है बात करते हैं इसके यूजिस के बारे में तो इसको आप किन-किन प्रोब्लम में यूज कर सकते हैं वेंटिक्यूलर टैकी काडिया में यूज कर सकते हैं एर्रेगुलर हीट बीट में ले सकते हैं पेन होने में यूज कर सकते हैं और इंपोर्टेंस में ले सकते हैं इन सब प्रोब्लम्स में इस ओइंट्मेंट को आप इसली यूज कर सकते हैं वैसे त depressed हो सकते हैं swelling हो सकती है आपको चक्कर आ सकते हैं सास लेने में थोड़ी बहुत problem हो सकती है joints pain हो सकते हैं और इसकीन पर लाल चकते जैसे पढ़ सकते हैं इसे अपन करके देख लेते हैं इसके इंदर में क्या क्या मिलता है तो जैसे कि आप देख सकते नौर्मली instructions के लिए में बताया हुआ होता है paper के अंदर और एक हमें इसमें cap मिलती है उसके बारे में बात करेंगे तो guys मैं आपको बता दूँ इसको यूज करने से पहले आपको किन-किन बातों का ध्यान देना चाहिए जैसे कि अगर आपको drug allergy हो मतलब की अंदर दिये गए salt से आपको allergy होना liver disorder हो eczema की problem हो और arterial fluter की problem हो आप guys बात कर लेते हैं कि इसको यूज कैसे करना है तो guys जैसे कि मैं आपको बता दूँ इसको आप बवासीर में तो यूज करी सकते हैं तो normally अगर आपको इसको यूज करना है तो इसको आपको open करना है ये by hand पे भी आप इसको लगा के यूज कर सकते हैं या अगर second thing इसके अंदर हमें ये cap दी भी होती है जैसे कि आप देख सकते हैं इसको हमें फाड़ना होता है और इसके ओपर हमें ये कस्त देना होता है तो उसके बाद आप easily वैसे भी use कर सकते हैं डारेक्ट पार्ट पर भी लगा सकते हैं नोर्मल ये आप hand पे अपनी finger पे रखके भी इसको apply कर सकते हैं तो गाइस बस यही था इस xylokane 5% ointment के बारे में full review I hope आपको इस वीडियो अच्छी लगी होगी अगर ये वीडियो आपको किसी भी point पे अच्छी लगी होतो या फिर आपके लिए helpful रही होतो प्लीज like share comment करें भीना मत जाना अगर आपको इस ointment से related अभी भी कोई भी doubt है तो आप हमसे नीचे comment box में पूछ सकते हैं या फिर आप हमसे direct instagram पे भी बात कर सकते हैं तो गाइस मिलते हैं next video में thanks for watching and take care